नमस्कार दोस्तों, देखिए सर्दियों के फूलों की शुरुआत हो चुकी है। सर्दियों के फूल के गुलाब तो खैर बारह मासी होता है, पर जैसे मौसम ठंडा होने लगता है ना, मानसून चल रहा होता है या मानसून के बाद का मौसम जैसे अक्टूबर आ जाएगा तो गुलाब के फूल का साइज़ थोड़ा सा बड़ा हो जाता है। तो मेरे भी फूल का साइज़ थोड़ा सा देखिए बड़ा हो गया है। गर्मी में बहुत छोटा सा खिलता था, अब थोड़ा सा ठीक खिलने लगा है। मेरा सदाबहार भी काफ़ी अच्छा खिल रहा है। ये तो सारे मानसून के या गर्मी के कह लीजिए, गर्मी के ही पौधे हैं सारे और अच्छे खासे ब्लूम पे हैं। देखिए ये मेरा डबल चांदनी का पौधा, कितने अच्छे फूल आ रहे हैं इसमें, काफ़ी बड़े बड़े भी खिल रहे हैं। बड़े बड़े होते ही हैं इसके फूल, डबल चांदनी के बड़े फूल खिलते हैं, बिल्कुल गुलाब से थोड़ा ही से छोटा होता है, बाकी बहुत छोटा नहीं होता है। और अब सर्दियों के फूलों की तैयारी तो पहले से हम लोग शुरू कर लेते हैं, हो भी गई है। और ये वीडियो गुलदाउदी के लिए स्पेशली कि गुलदाउदी जो है कि जब सर्दियों में आप बहुत ज़्यादा फूल लेना चाहते हैं, बड़े बड़े और हेल्दी फूल लेना चाहते हैं और पौधे को बुशी करना चाहते हैं, तो उसके लिए कुछ काम बहुत ज़रूरी होते हैं अभी करने। उसकी शुरुआत तो हम जो कि जुलाई अगस्त से ही कर देते हैं, पर अगर किसी ने भी अगर नहीं किया हो तो ज़रूर करिए। गुलदाउदी को पौधों को तीन तरह से हम लगाते हैं। एक तो जो पिछले साल के गुलदाउदी जो पौधे बच जाते हैं तो उसके जड़ों के नीचे से ना बहुत सारे छोटे छोटे पौधे निकलते हैं, तो उनको हम लगाते हैं। दूसरा, जब मानसून आ जाता है, बारिश होती है, तो हम बीज से पौधे को ग्रो करते हैं। और उसके बाद जो हम सेव्ड गुलदाउदी को लगाए रहते हैं या जो भी पौधे गुलदाउदी के होते हैं पहले वाले, वो थोड़े बड़े हो जाते हैं ना, तो उनको कटिंग से लगाते हैं। तो कटिंग तो तीन तरह से पौधे हो गए लगाए हुए। हमारे पास तीनों तरह के पौधे हैं, कटिंग से लगाए हुए भी और सेव्ड गुलदाउदी भी और बीज से ग्रो किए हुए पौधे भी। ये देखिए मेरा एक ये पौधा जो पिछले साल की गुलदाउदी से लगा हुआ था, कितना बड़ा हो गया है। और इधर भी देखिए गुलदाउदी के ये पौधे, ये भी सब पिछले साल की जो गुलदाउदी बच गई थी ना, तो उसके पौधे ये हैं जो इतने बड़े हो चुके हैं। और ये देखिए ये भी काफ़ी बड़ा हो गया था ये तो, तो इसकी मैंने कटिंग कर दी। और ये देखिए उसी पौधे की कटिंग से मैंने लगाया, दो पौधे बना दिए हैं। तो ये भी कटिंग के पौधे हो गए, ये भी कटिंग का पौधा है। तो इस तरह से गुलदाउदी के पास कई सारे पौधे हैं। और जब कभी गमले नहीं होते ना, पौधे इतने ज़्यादा हो जाते हैं गुलदाउदी के, ऐसे कटिंग से लगाते हुए, बीज से लगाते हुए, हर तरह से करते हुए। तो मैं क्या करती हूँ, देखिए गमले मैंने तीन तीन पौधे लगा दिए हैं। हालांकि एक गमले में तीन पौधे रहेंगे नहीं, जब मेरे पास गमला होगा मैं अरेंज कर लूँगी। तो क्यों कुछ पौधे सूख जाते हैं, कुछ हम नए गमले लेके आते हैं तो गमले ऐसे आते रहते हैं। तो देखिए मैंने इसमें तीन पौधे लगा दिए हैं। और कुछ पौधे ये जो बीज वाले थे, कुछ कटिंग के भी थे। तो देखिए कटिंग का तो ये अभी लग रहा है कि शायद नहीं होगी, या पता नहीं हो भी सकती है। और कुछ पौधे देखिए लग गए हैं। तो जब मेरे पास गमले खाली नहीं होते हैं ना, तो मैं पॉली बैग्स में लगा देती हूँ। तो पॉली बैग में कभी जब पौधे लेके आते हैं फेंकती नहीं हूँ। तो देखिए मैंने पॉली बैग्स में लगाए हुए हैं। तो इन पौधों को निकाल के देखिए मैंने गमले तैयार करके रखे हुए हैं। इन गमलों में मैं इन पौधों को शिफ्ट कर दूंगी। तो इस तरह से पौधे लगते रहते हैं। और पॉली बैग कभी मत फेंकिएगा, ये बहुत यूज़फुल होते हैं ये। हाँ, तो मैं बात कर रही थी गुलदाउदी के लिए कि आप खूब सारे फूल और पौधे को बुशी करने के लिए क्या करें। इस समय मैं एक बार कर चुकी हूँ उस काम को और दोबारा ही सितंबर में कर रही हूँ। ये मैंने अगस्त में किया था, अगस्त में किया था पिंचिंग। पिंचिंग इतनी मस्त है गुलदाउदी के पौधों के लिए, बहुत ज़्यादा मस्त है। और किसी पौधे के लिए नहीं, लेकिन गुलदाउदी के लिए बहुत मस्त है। देखिए अगर आप पिंचिंग करते रहेंगे, तो आपका पौधा ना बुशी हो जाएगा। ये मैंने अगस्त में किया था, देखिए पिंचिंग इसकी अगस्त में की थी। तो देखिए कितना बुशी हो गया अभी भी, और ये वाला भी पौधा बुशी हो गया है। इसको तो मैंने काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो गया था ना, बहुत ज़्यादा तो इसको मैंने कटिंग करके लगा दी कटिंग जो मैंने दिखाया आपको पौधे को। और दूसरी चीज़ ये देखिए मैंने बीज से भी ग्रो किया था। देखिए बीज से मैंने जो ग्रो किए थे ना तो बीज वाले पौधे ये हैं, तीन पौधे ये निकले हुए हैं और एक छोटे छोटे पौधे देखिए यहाँ पे और दिख रहे हैं ये, और भी गमलों में है। तो लेकिन बारिश बहुत ज़्यादा हुई ना तो हम जब बीज डालते हैं और उसमें बारिश पानी पड़ जाता है तो काफ़ी सारे मेरे बीज जो कि गुलदाउदी के ख़राब हो गए, जो नहीं हो पाए, लेकिन कुछ बच गए हैं जो पानी में नहीं थे मतलब शेड के नीचे रखे थे, वो बच गए हैं तो यही वही पौधे हैं तो इनको भी निकाल के मैं दूसरे गमलों में लगा दूँगी। तो देखिए मैंने अगस्त में पिंचिंग की थी तो अभी ये पौधे इतने बुशी हो गए हैं। तो अभी सितंबर में दूसरी पिंचिंग है और दूसरी पिंचिंग करना बहुत ज़रूरी है, इसको ज़रूर करिए। देखिए इतनी इतनी ब्रांचेस तोड़नी होती हैं, इसी को पिंचिंग कहते हैं। कटिंग और पिंचिंग में अंतर होता है। कटिंग क्या होती है, जब हम देखिए जैसे ये पौधा है ना इतना बड़ा सा है, काफ़ी बड़ा सा, इसको जब हम पाँच छः इंच नीचे से काट देंगे तो कटिंग होती है और उस कटिंग को हम लगा भी सकते हैं कहीं भी, किसी दूसरी जगह लगाना चाहें लगा देंगे। हालाँकि मैं इसमें कटिंग कर सकती हूँ, लेकिन बहुत ज़्यादा गुलदाउदी के पौधे हो गए हैं तो मैं कहाँ लगाऊँगी। अब गमले ही नहीं, करीब बीस पच्चीस गमले हो गए हैं गुलदाउदी के, तो अब मुश्किल है, तो इसलिए मैं पिंचिंग ही करूँगी। देखिए पिंचिंग करना, बस ऐसे ऐसे पिंचिंग कर दीजिए, इस तरह से निकाल दीजिए। तो अब इसके बाद ना और ब्रांचेज आएंगी और पौधा हमारा खूब बुशी हो जाएगा। ये देखिए इस तरह से इतने सारे पिंचिंग। और पिंचिंग के बाद क्या होता है ना, इन पौधों को आप लगा नहीं सकते हैं। तो ये छोटे छोटे पौधे हैं, लगेंगे नहीं, मे भी लग भी सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चांसेस होते हैं कि वो लगते नहीं हैं। लेकिन कटिंग लगाने के थोड़ा सा और बड़ा पौधा लेते हैं, थोड़ा बड़ी कटिंग लेते हैं तो वो लग जाती है, पर ये शायद नहीं लगेगी, शायद क्या है मुझे लगता है कि लगेगी ही नहीं। ये देखिए कुछ और पौधे हैं जो भी बहुत छोटे हैं, अभी लगे ही नहीं हैं, मतलब लग गए हैं, बड़े नहीं हो रहे हैं। तो ये सब जो पौधे ना मेरे ये कटिंग्स लगाए हुए पौधे हैं। कटिंग वाले देखिए अभी इतने बड़े बड़े हैं, और एक ये देखिए पौधा ये भी है। बाकी जो पिछले साल के ये वाले हैं जो काफ़ी बड़े हो चुके हैं। और ये वाला देखिए, ये वाला तो कुछ ज़्यादा ही बुशी हो गया है, तो इसकी भी मैं पिंचिंग कर दे रही हूँ क्योंकि कटिंग मैं नहीं करूँगी। देखिए कटिंग का टाइम भी अब जो कि चला गया है, चला गया नहीं गया है, अभी लग सकती है, गया नहीं पूरी तरह से, लेकिन पिंचिंग क्योंकि देखिए ऑलरेडी कितना ज़्यादा हैवी हो चुका है और बहुत ज़्यादा पौधे लगाने के लिए गमले चाहिए। देखिए इसकी भी मैंने इतनी पिंचिंग कर दी है। तो पिंचिंग अपने पौधों में ना गुलदाउदी की ज़रूर करिए अगर आप बहुत ज़्यादा फूल चाहते हैं, क्योंकि देखिए एक पैर पिंचिंग करेंगे ना तो उस, उस ब्रांच से करीब चार पांच ब्रांचेस निकलती हैं। तो इसमें इतने सारे देखिए ब्रांचेस ऑलरेडी निकली हुई हैं, अगर चार पांच ब्रांचेस एक, एक इस पौधे से निकलेगी तो कितनी ब्रांचेस हो जाएंगी, तो पौधा हमारा काफ़ी बुशी हो जाएगा। और जब बुशी पौधा होता है जितनी ब्रांचेस उतने ज़्यादा फूल आते हैं, तो इस तरह से काफ़ी ज़्यादा अच्छा लुक लगता है जब फूल खिलता है। तो ये देखिए मेरे कुछ और कटिंग से लगे हुए पौधे अभी छोटे हैं, तो इस तरह से छोटे बड़े पौधे रखे रहते हैं ना, तो क्या होता है ना कि जो ये गुलदाउदी वाली सब पहले खिल जाएंगे। ये मुझे लगता है कि नवंबर तक ये खिल जाएंगी और ये वाली खिलेगी जनवरी या दिसंबर तक खिलेगी। जितने छोटे छोटे पौधे हैं ना उस उनको खिलने में टाइम लगेगा, क्योंकि देखिए मुझे लगता है इससे आधे से भी आधे हैं, तो ये वाले में पहले कली आएगी।
मुझे गुलदाउदी के फूल बहुत अच्छे लगते हैं, बहुत पसंद है मुझे। तो मैं कोशिश करती हूँ कि बस गुलदाउदी के ज़्यादा से ज़्यादा पौधे हों और कोशिश करती हूँ ये भी कि ज़्यादा से ज़्यादा कलर भी हों। और कभी कभी तो ऐसा होता है कि जब हम कटिंग बीज और सेफ्ट गुलदाउदी इस तरह से करते रहते हैं ना तो एक ही कलर के कई सारे पौधे हो जाते हैं। लेकिन जब एक ही कलर के एक सारे पौधे एक लाइन लगाई ना तो बड़े सुंदर लगते हैं, अच्छे लगते हैं। और इस तरह से जैसे कोई आपसे माँगता है तो उसको भी दे सकते हैं आप। तो मेरे पास तो बहुत सारे गुलदाउदी के पौधे हैं, कुछ मैं दे भी देती हूँ, पर पौधों के बारे में बहुत लालची हूँ, मैं जल्दी पौधे देती हूँ सबको जब मेरे पास एक्स्ट्रा हो जाते हैं, जब लगता है कि मेरे पास जो कि लगाने के लिए अब गमला या कुछ भी डिब्बा डिब्बा बचा ही नहीं है, तभी मैं पौधे देती हूँ किसी को हाँ भाई कि कोई लगा ले, पौधा वेस्ट ना जाए, क्योंकि पौधा किसी के घर में भी हो, अच्छे लगते हैं, कोई भी लगाए, लेकिन वेस्ट नहीं होना चाहिए पौधा, ना एक पत्ती वेस्ट होनी चाहिए। और अभी तक आपने अपने गुलदाउदी में पिंचिंग नहीं की है तो कम से कम फ़र्स्ट पिंचिंग तो कर ही लीजिए, क्योंकि इस सितंबर में तो सेकंड पिंचिंग होनी चाहिए पौधा बुशी करने के लिए, लेकिन फिर भी अगर भूल गए हो या किसी कारण से नहीं हो पाई हो तो फ़र्स्ट पिंचिंग ज़रूर कर लीजिए। उसके पंद्रह बीस दिन बाद सेकंड पिंचिंग भी कर लीजिएगा। ज़रूरी नहीं कि पौधे कि आप खूब बड़े होने का इंतजार करें, क्योंकि उसमें दो तीन पत्तियाँ तो निकल ही आएंगी, और नहीं तो फिर अगर बड़ा पौधा चाहते हैं तो महीने भर बात करिएगा, कोई बात नहीं है। हाँ ये कि थोड़ा लेट फ्लावरिंग होगी। ये वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा और फेसबुक पर भी मेरा पेज है उसे फॉलो कीजिएगा। Thank you.